मैं ऐसा समझता हूँ कि 89 सीट्स पर जो भी एलेक्शन लड़ा जा रहा है वो भारते जन्ता पार्टी की मूल टिकट जो कि कमल के फूल पर लड़ा जाए तो सिर्सा विधानसभा कोई इतनी कमजोर अगर कोई समझे तो उसे हमें हमारा दाइतर जादा बन जाता है कि हम उसको समझने ना दें सिर्सा विधानसभा में एक ही अवाज एक ही लाइन में बात को स्माप्त करूँगा कमल का फूल आएगा तो सुरिकार है कार्य करता हो गया बंदेखी बरदाश्त नहीं हो नहीं हो हमारी अवाज चंदीगेड से लेकर के दिल्ली तक जाए कि कि किसी उधार केडिडेट की जूरत नहीं है भार के दिल्ता पार्टी विश्व की सबसे बड़ी पाटी है ना प्रेशर पोरेटिक्स करती है ना प्रेशर में आती है कमल का फूल आएगा शत्पर्तिशर्ट सर्सा विधानसभा से जीतेगा और जाकर कर नाइब सिंग सानी जी कि दर्वि कि दानसभा में 90 सीटे हैं जिसमें 89 सीटों पर खड़े खुड़े दोर से कमल का फूल लेकर कोई भी हमारा कार्य करता हम लोगों बीच में आ रहा है तो हमारी प्रदेश नेट्रितु से राश्ट्रिय नेट्रितु से इसका कुझ जर्वान कहां से जानी चाहिए कि एक कि यहां से टिक उनने मेरा पकी नहीं अभी तक कि यहां से टिक ने को पाल काड़ा जी को दी जानी है हम सब कर यह करता कि एक ही बांग है कि यहां से कंडिडेट हो वो कमल का फूल होना चाहिए कमल का फूल होना है हम सब अपनी बात केंदरी नेत्रतों तक हो जाने चाहते हैं कि हमें कमल का फूल दे ताकि हम पूरी लगण से मानेट से यहां हम यह करता है हम सब करता है कि हम भी मांग करते हैं कि हमें बारते जंता पालटी का कमल का फूल हमारे किसी जो करता है यह नहीं कि जो आई करी वह करता मुझा वह निची आहां है बोला आद करे करके समर्थर करते हो अमेरे इस बात कर एड़ाइ आद करे करे करता को कमल का फूर देंके पारटी बेचेगी हम तन मन दंसे उसका साथ देंगे और सिर्शागी पंचों बीपंचों शिटे जिता कर देंगे अब जो है पार्टी जन्ता पार्टी पूरे विश्व में सबसे बड़ा राजिमितिक संगर्टन है और यह अमारी उपलंदी है लेकिन उस उपलंदी गोगी पार्टी नित्रतम बहुत सी सिठों पे नकारात्मत सोच रखते हुए इदर उदर से लेकर के पर हमारे उपर थोपने का प्र उसका इलाज यही है मेरा मानना देही संगर्टन से गदारी मेरे खून में जराए मेरी भी राया आपको यही है आप जो है फूल आए तो मन से काम करो फूल ना आए तो अपनी इच्छा से काम कर आए